नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करने वाले हैं जिसने हमारे देश के लिए यानी कि हम सबके लिए अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी। और अभी भी आप उनके अगर वक्तव्य सुनते हैं तो उनके मुँह से यही शब्द निकलते हैं कि हम हमारी जब तक सांसें चलेंगी देश के लिए चलेंगी। आज हम लोग बात करेंगे अन्ना हजारे साहब के बारे में। और याद रखिए, आपने देखा है लोकपाल उन्हीं की देन है। अभी एक दिन मैं इंटरव्यू देख रहा था कहीं, तो उनसे कहा गया कि आप चुनाव क्यों नहीं लड़ लेते हैं, तो उनके शब्द थे कि अगर मैं चुनाव लड़ा तो मेरी जमानत जब्त हो जाएगी, क्योंकि हमारे देश का जो वोटर है वो जागरूक नहीं है और वो मुझे कभी वोट नहीं देगा। जैसे ही उसे पाँच सौ हज़ार के नोट दिखते हैं वो उसी को वोट देने लगता है। ये अन्ना साहब के अन्ना हजारे साहब के वक्तव्य था। तो आज हम लोग इन्हीं के बारे में जानेंगे। अन्ना हजारे एक भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता हैं जो ग्रामीण विकास को बढ़ावा देने के साथ ही सरकारी कार्यों को पारदर्शी बनाने और जनता की सेवा करने, भ्रष्टाचार की जांच करने, सजा देने के लिए आंदोलन के नेतृत्वकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। जमीनी स्तर पर आंदोलन को व्यवस्थित करने और प्रोत्साहित करने के लिए उन्होंने गांधी जी की अहिंसात्मक नीति का अनुपालन करते हुए कई बार भूख हड़ताल भी की। एक बार तो ऐसा हुआ कि इन्हें जेल में बंद कर दिया गया और इन्हें बाद में रिहा कर दी करने की बात की गई, लेकिन इन्होंने इन्होंने मना कर दिया और इन्होंने वहीं भूख हड़ताल शुरू कर दी। उन्होंने अहमदनगर जिले के रालीगढ़ गण सिद्धि नामक गांव की संरचना और विकास में योगदान देते हुए इस गांव को दूसरों के लिए एक मॉडल के रूप में भी स्थापित करने का प्रयास किया है। अन्ना हजारे को उन्नीस सौ बानवे में भारत सरकार द्वारा भारत के राष्ट्रीय पुरस्कार पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है और इसके साथ उन्हें कई अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी दिए गए हैं। इस इसके ऐसे ही चरित्र का व्याख्यान इनकी जीवनी के जरिए हम लोग देखेंगे। इनकी पिक्चर्स देख लीजिए आप लोग। ये हैं हमारे अन्ना हजारे साहब, देख रहे होंगे आप लोगों क्योंकि स्क्रीन पर, ठीक है। तो आज हम लोग इन्हीं के बारे में जानेंगे और इनके ऊपर आपकी मूवी भी बन चुकी है तो उसे भी आप लोग देख सकते हैं। अन्ना हजारे की अगर जन्म की बात करें यानी कि इनके जीवन की, तो किसान बाबूराव हजारे का जन्म, इनका पूरा नाम याद रखना किसान बाबूराव हजारे है। इनका जन्म होता है पंद्रह जून उन्नीस सौ सैंतीस को। कहाँ होता है? महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले के निकट भिंगार में एक मराठी किसान परिवार में हुआ। व्यक्तिगत जीवन में अन्ना हजारे अविवाहित, वे सन उन्नीस सौ पचहत्तर से रालेगण सिद्धि के संत याद यादव बाबा मंदिर के एक छोटे से कमरे में रहते हैं।
सोलह अप्रैल सन दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने अपनी संपत्ति का ब्यौरा देते हुए बताया कि उनके पास बैंक में जमा राशि सड़सठ हज़ार एक सौ तिरसठ रुपये है और साथ ही रालेगण सिद्धि में उनकी पुश्तैनी जमीन जीरो दशमलव जीरो सात हेक्टेयर है, याद रखिए इतना, जिसका उपयोग उनके भाइयों के द्वारा किया जाता है। उन्होंने गांव के लिए जमीन के दो टुकड़ों को भी दान कर दिया। याद रखिए ये पूर्व सैनिक रहे हैं, इसलिए इनकी पेंशन भी इन्हें मिलती है। तो इनके अभी अकाउंट की बात कर रहा हूँ और अभी हाल ही हाल ही में उन्होंने इंटरव्यू दिया हुआ था, उसमें वो उन्होंने कहा है कि उन्होंने एक ट्रस्ट बनाया हुआ है, जितना भी पैसा उनके पास था उन्होंने उस ट्रस्ट में दान कर दिया। और बता रहे थे कि बारह से चौदह लाख उसका ट्रस्ट में ब्याज आता है, वो सभी गरीबों पर खर्च होता है। इनका यानी कि परिवार की बात करें तो इनके भाई हैं, लेकिन इन्होंने शादी नहीं की है। तो मैं यही कहूँगा आज कि अभी तक कभी नहीं बोला है, लेकिन इसे अन्ना साहब की, अन्ना हजारे साहब की जीवनी को सभी व्यक्तियों तक पहुंचाइए, क्योंकि इनका भी मानना है कि अगर हमें देश को आगे बढ़ाना है तो राजनीति में युवाओं को आकर्षित करना होगा। और आप जानते हैं कि हमारे यहाँ की राजनीति किस तरह से दोषपूर्ण होती जा रही है। अब आपके लोकतंत्र पर ही प्रश्न चिन्ह खड़ा होने लगा है। तो अगर देश को आगे जाना है तो हिंदू मुस्लिम लड़ाई, आप सोचें फिर मंदिर मस्जिद, इस तरह से कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। जहां आज हैं उससे भी पीछे हम लोग चले जाएंगे एक समय के बाद। तो याद रखिए, अगर आगे बढ़ाना है तो एक वैज्ञानिक तरीका भी होना चाहिए, वैज्ञानिक सोच भी होनी चाहिए और एकता मतलब सबको लेकर एक साथ चलने की शक्ति होनी चाहिए, ठीक है। वरना आप देख रहे हैं कि सत उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आज़ाद हुए, उन्नीस सौ उनचास में चाइना आज़ाद हुआ, उसके बाद आप फिर भी देख रहे हैं कि जी डी पी के मामले में हमसे आगे है चाइना। हर क्षेत्र में देख लीजिए कि कई रैंकिंग आती है आपकी, उसमें भी हमसे बेहतर स्थिति में है चाइना, समझ रहे हैं। और अपना मतलब घर उसका इतना अच्छा मार्केट है चाइना का कि मतलब आप एक तरह से कह सकते हैं कि अमेरिका से भी महाशक्ति बनने की कतार में खड़ा हुआ है। अमेरिका से आगे निकलने की चाहत उसकी बढ़ चुकी है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जहां से अमेरिका पीछे हट रहा है, फिर चाहे आपका अफगानिस्तान हो, ईरान हो, फिर चाहे डब्ल्यू एच ओ हो, वहीं आपका चाइना तुरंत एंट्री दे जाता है। तो इसलिए हमें भारत को अगर आगे बढ़ाना है तो इनके कदमों पर इन्होंने जो भी कहा है उसे हमें अपने जीवन में लाना होगा। एक सबसे बड़ी बात आप लोगों ने देखा है कि इन्होंने चुनाव के बारे में जो बात की, इससे आप लोग भी सहमत हैं और हम हम भी सहमत हैं कि अगर कोई भी वोटर अगर जागरूक हो जाए, देखिए देश की जो आधारभूत संरचना है, देश का जो आधार आधार है वो वोटर है। अगर आप सोचें देश की राजनीति में इस तरह से भ्रष्टाचार बढ़ता रहा तो देश हमारा खोखला हो जाएगा इतने। तो अगर देश को आगे ले जाना है तो जो वोटर हैं उन्हें जागरूक होना होगा।
अन्ना हजारे के अगर परिवार पारिवारिक जीवन की बात करें तो अन्ना हजारे के परिवार में उनके माता पिता के अलावा उनके छह भाई बहन भी थे, यानी कि हैं। इन्होंने अभी इनका इंटरव्यू देखिए आप लोग, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ इनके बारे में जानने को मिलेगा। इन्होंने कहा है कि इनके भाई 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 बहन के जो बच्चे हैं उनके क्या नाम है इन्हें ये भी पता नहीं है, आप समझ रहे हैं। इन्होंने बहुत पहले अपना घर परिवार छोड़ दिया था। अन्ना उनमें सबसे बड़े हैं और अन्ना के पिता का नाम बाबू राव हजारे था, जो एक आयुर्वेद आश्रम फार्मेसी में मजदूर का काम करते थे। उनकी माताजी का नाम लक्ष्मी बाई हजारे था, जो एक गृहिणी थी, और अन्ना हजारे की दो बहनें और चार भाई थे। अन कितने? दो बहनें हैं इनकी और चार भाई हैं। और याद रखिए ये अपने जीवन के बारे में बताते हैं। इन्होंने शादी भी नहीं की है, पता है आपको। बताते हैं कि इनके घर परिवार वाले रिश्ते जो रिश्तेदार हुआ करते थे वो किस तरह से इन पर पैसा डालते थे, इन्हें पागल घोषित कर दिया था। और कहते हैं कि उसी पागलपन का आज मुझे फ़ायदा मिला हुआ है कि आज हमारा देश पूरा परिवार है। अगर बोलते हैं कि अगर शादी कर लेता तो शायद दो चार बच्चे हो जाते, इतना छोटा परिवार रहता, लेकिन आज देखिए कि पूरा देश इनका परिवार है। बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको सीखने को मिलेगी, आप लोग देखिए इनका। अन्ना हजारे की शिक्षा की अगर बात करें हम लोग तो गरीबी की वजह से उनके भाई बहन कभी स्कूल पढ़ने के लिए नहीं जा पाए। आर्थिक संघर्ष के दौरान उनका परिवार अपने पैतृक गांव रालेगन सिद्धि में एक छोटी सी कृषि भूमि पर खेती कर अपना जीवन व्यतीत करने लगा। एक रिश्तेदार ने मदद के लिए आगे बढ़ते हुए उनकी शिक्षा का बोझ उठाया और वह पढ़ने के लिए मुंबई आ गए। लेकिन कुछ ही समय बाद उन्होंने अपनी आर्थिक आर्थिक असमर्थता जताई, जिस वजह से अन्ना की पढ़ाई सातवीं कक्षा तक ही हो पाई है। बाद में अन्ना ने मुंबई के दादर रेलवे स्टेशन पर फूलों की बिक्री का काम करना शुरू किया और अंततः वो शहर में दो फूलों की दुकान खोलने में कामयाब भी हो गए। वह एक ऐसे सतर्कता समूह में शामिल हो गए जिनका काम जमींदारों द्वारा गरीबों को डराने से रोकना, उन्हें ठगने से बचना इत्यादि था। एक बात आप लोग सोचिए, आप लोग क्या करते हैं कि कोई अभिनेता, कोई अभिनेत्री या फिर कोई नेता, आपको जैसे ही उनके बारे में मालूम चलता है आप लोग उनके बारे में पढ़ने लगते हैं। ऐसे लोगों के बारे में पढ़िए जो हमारे देश के लिए मतलब क्या ही नहीं दिया है। अब लोकपाल आपको दे दिया है, आप उसका यूज करिए या ना करिए, आप पर निर्भर रहता है। उन्होंने कितनी मेहनत की, और ऐसे ही लोगों को इतिहास याद रखता है। आप सोचिए कोई एक्टर एक मूवी बना के आप लोगों ने उसकी मूवी देखी और करोड़ों रुपए उसे दे दिए, ये अलग बात है। लेकिन एक नीचे तबके से उठता है कोई व्यक्ति और देश के लिए अपनी जान तक देने के लिए तैयार रहता है, तो उसके बारे में अलग बात हो जाती है।
अन्ना साहब के बारे में अगर हम लोग करियर की बात करें इनके, तो अन्ना के करियर के उन और उनके द्वारा किए गए सार्वजनिक सामाजिक कार्य का वर्णन निम्नलिखित रूप में करते हैं। सैन्य सेवा, इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग शब्द वाक्य उन्होंने बताया हुआ था। अन्ना हजारे ने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ साठ की सेना के एक ड्राइवर में के रूप में काम करके की थी। बाद में एक सैनिक के रूप में इसे प्रमाणित किया गया था। सेना में अपने पंद्रह वर्ष करियर यानी कि उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ पचहत्तर के दौरान अन्ना हजारे को पंजाब में उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान खेमकरन सेक्टर में सीमा पर तैनात किया गया था। उन्नीस सौ इकहत्तर में नागालैंड, मुंबई और उन्नीस सौ चौहत्तर में जम्मू सहित कई स्थानों पर तैनात किया गया। इंडो पाक युद्ध के दौरान गाड़ी चलाते हुए एक सड़क दुर्घटना में हजारे बाल बाल बच गए थे, जिसकी जिसको वह एक भगवान के चमत्कार के रूप में बताते हैं। वो कहते हैं कि वो यह मेरे लिए जनसेवा करने का एक संकेत था। एक बात आपको मालूम होना चाहिए कि बताते हैं कि इनका सीना नहीं था मिलिट्री लायक, यानी कि सेना में जाने लायक, इनकी ऊंचाई भी नहीं थी। तो उस समय, लेकिन आप जानते हैं कि चाइना से युद्ध की युद्ध का टाइम था और हमारे बता रहे थे कि कई सैनिक उस शहीद भी हुए थे उन्नीस सौ बासठ में चाइना सब चाइना से जब हमारा युद्ध हुआ तो उस बोले उसके बाद सैनिकों की जरूरी जरूरत थी, इसलिए उन्हें भर्ती कर लिया गया था। और बताते हैं कि किसी ने पूछा इनसे कि आपने कोई शराब या कुछ भी नहीं, जैसे आर्मी में आप जानते हैं कि बर्फ़ में रहना पड़ता है तो शराब पीनी अच्छी बात है और वहाँ गर्मी बनाए रखने के लिए। तो इन्हें ना इन्होंने कहा है कि इन्होंने एक बार बस ज़िंदगी में रम पी है, दो दो पैक बताते हैं बड़े अच्छे से। और उसके बाद बोलते हैं कि जब से इन्होंने विवेकानंद साहब की जीवनी पढ़ी, उनकी आत्मकथा पढ़ी, तब से बोलते हैं कि मैंने सब कुछ छोड़ दिया था इसे और अपने पूरे जीवन को देश के लिए समर्पित कर दिया था उसी समय से। और बताते हैं गांधी जी के बारे में भी इन्होंने पढ़ा। जब इनसे मूवी की पूछी गई कि इनकी मूवी इनके ऊपर मूवी बनाई जाएगी तो इन्होंने मना कर दिया था। इन्होंने कहा कि गांधी जी पर पहले बनाइए। पता है, मतलब गांधी जी पर मना नहीं किया डायरेक्ट, ये बोला कि हम मैं क्या हूँ, गांधी जी पर आप बनाइए, क्योंकि आप जानते हैं गांधी जी पर बन चुकी है ऑलरेडी। तो फिर जो आपका एक्टर था उसने इसने राजी किया और अब इनके ऊपर मूवी भी बन चुकी है। तो आप लोग देखिए, इनके बारे में जानिए। रालेगण सिद्धि के विकास में योगदान भी इन्होंने रहा। सेना से अवकाश प्राप्त होने के बाद अन्ना हजारे अपने गांव रालेगण सिद्धि वापस आए, जहां उन्होंने देखा कि गरीबी अभाव व्याप्त था। पर्यावरणीय गिरावट और चट्टानी जमीन के कारण खेती करने बेहद कठिन थी। गांव की अर्थव्यवस्था अवैध उत्पादन और शराब की बिक्री पर निर्भर हो गई थी। शिक्षा और रोजगार के अवसर नहीं थे। अन्ना ने गांव को पुनर्स्थापित करने के लिए सबसे श्रमदान की अपील की कि बाद में युवाओं ने मिलकर तरुण मंडल नामक संगठन भी बनाया और सामाजिक कार्यों में जुट गए। गांव के युवा समूह के संगठन ने गांव में सिगरेट, तंबाकू, शराब, बीड़ी की बिक्री पर रोक लगाने का भी निर्णय लिया। इसका कड़ाई से पालन किया गया। अब रालीगढ़ में यह सब नहीं बेची जाती हैं। इसके अलावा रालीगढ़ गांव में इनके द्वारा किए गए कार्य इस प्रकार हैं। एक बात हमेशा याद रखिए कि इनकी जो विचारधारा है वो युवाओं को आगे बढ़ाने की है, लेकिन युवाएं युवा इनके बारे में जाने तो, इनसे जुड़े तो, आखिर ये बोल क्या रहे हैं उसे समझे तो। लेकिन हम देखते हैं कि हमारे देश के जो भी युवा हैं उन्हें एक्टरों से फुर्सत तो मिल जाए, जो एक्टर बने हुए हैं, नेता बने हुए हैं। असली हीरो यही लोग हैं, याद रखिए। असली हीरो वो लोग नहीं है, वो तो अपना एक्टर कर रहे हैं, एक्टिंग कर रहे हैं। उन्हें हीरो मानना आपकी बेवकूफ़ी है। असली हीरो आपको मानना है तो आर्मी वालों को मानिए, आपके देश के योगदान जिसने दिया है उसे मानिए, तब आप, मुझे लगता है कि सही रास्ते पर आप चल रहे होंगे। इन्होंने अपने गांव में अनाज Bank, उन्नीस सौ अस्सी में हजारे ने सूखे या फिर फसल बर्बाद होने की स्थिति में किसानों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से मंदिर में अनाज बैंक की शुरुआत की, जिस वजह से अनाज के संकट से निपटा जा सकता है था। ठीक है। उसके बाद वाटर साइड विकास कार्यक्रम रालीगढ़ तलहटी में स्थित है, इसलिए अन्ना ने पानी को रोकने के लिए वाटर साइड तटबंध का निर्माण कार्य ग्रामीणों को समझाकर उनके साथ मिलकर सिंचाई में सुधार करने के लिए किया, जिस वजह से जिस वजह से पानी की समस्या खत्म हो गई। साथ ही जिन फसलों जैसे कि गन्ने की खेती में पानी की जरूरत ज़्यादा होती है, ऐसी फसलों की खेती को प्रतिबंधित कर दिया गया और दालों, तिलहन इत्यादि जिसमें कम पानी की आवश्यकता होती है, वैसी फसलों की खेती को प्रोत्साहन किया गया। किसानों को इसका खूब फायदा हुआ, इसकी उनकी आमदनी बढ़ी किसानों की। जब अन्ना उन्नीस सौ पचहत्तर में रालीगढ़ आए थे तब केवल सत्तर एकड़ जमीन पर ही सिंचाई का कार्य होता था, लेकिन अब अगर आप बात करेंगे तो पच्चीस सौ एकड़ पर अब क्या होता है, सिंचाई होती है, यानी कि खेती होती है। पहले आप देखते हैं सत्तर, कितना, केवल सत्तर एकड़ भूमि पर, अब ये बढ़कर आपका पच्चीस सौ यानी कि दो हज़ार पाँच सौ एकड़ बढ़ गया है। ठीक है, सिंचाई का कार्य।
शिक्षा की अगर बात करें तो इन्होंने अपने गांव रालेगण में एक प्राथमिक स्कूल भी था। उच्च शिक्षा हासिल करने के लिए लड़कों को सिरूर और पारनेर के पास के शहरों में ले जाया जाता था, लेकिन लड़कियों की शिक्षा प्राथमिक स्कूल तक ही सीमित कर दी जाती थी। अन्ना ने शिक्षा स्तर को बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ उन्यासी में एक प्री स्कूल और हाई स्कूल की शुरुआत भी की है। आप लोग अभी भी जानते हैं कि गांव में अगर स्कूल नहीं है आगे पढ़ने का लड़कियों के लिए तो उनकी पढ़ाई को रोक दिया जाता है, और अगर गांव में ही सुविधा उपलब्ध है तो लड़कियां आराम से पढ़ती रहती हैं। तो ये भी इन्होंने काम किया, ठीक है। और मैं इतना ही कहूँगा कि आप लोग जितने लोगों तक ये क्लास पहुँचा सकते हैं, लेक्चर पहुँचाइए, क्योंकि अगर हमें अपने देश के देश को आगे ले ले जाना है तो इनके विचारों पर चलना होगा। ऐसे लोगों के विचारों पर नहीं चलना है हमें कि जो एक्टर बने फिर रहे हैं और अपनी कमाई कर रहे हैं, देश के लिए कुछ नहीं, मतलब उनका योगदान दे दिया जा रहा है। और उन लोगों को एक तरफ देख सकते हैं जो अपनी पूरी जी जान से लगे हुए हैं और अभी भी बताते हैं कि अगर पाकिस्तान से लड़ाई होती है तो अन्ना हजारे बोलते हैं कि मैं अभी भी तैयार हूँ। तो समझ रहे हैं, ये जज्बा हमारे देश के युवाओं में भी होना चाहिए। एक इनका काम अच्छा और था कि अस्पृश्यता को दूर करना, यानी कि भेदभाव को दूर करने के लिए अन्ना के नैतिक नेतृत्व में प्रेरित होकर रालेगढ़ के ग्रामीणों ने जाति के भेदभाव को दूर करने का प्रयास करते हुए उच्च जाति के ग्रामीणों में ने दलित जाति के घरों के निर्माण कार्य में श्रम योगदान देकर उनके कर्ज चुकाने को चुकाने में मदद की है। आप सोचिए कि आपके यहाँ नेता होता है, वो जाति पाति का वोट बैंक जुटाता रहता है, एक जाति को दूसरी जाति से लड़ाता रहता है। और अन्ना साहब को देखिए कि एक पूरे समाज को लेकर साथ में चले और सभी को एक दूसरे से मिलकर रहने की सलाह दी इन्होंने, और ये सफल भी रहे हैं। ग्राम सभा, ग्रामीण विकास में गांधीवादी विचार। ग्राम सभा भारत के गांव में सामूहिक निर्णय लेने के लिए एक महत्वपूर्ण लोकतांत्रिक संस्थान के रूप में जाना जाता है। अन्ना ने ग्राम सभा में संशोधन के लिए उन्नीस सौ अंठानवे और सन दो हज़ार छह के बीच अभियान चलाया, जिससे राज्य सरकार को दबाव की वजह से मान, मानना भी पड़ा, जिसके तहत गांव में विकास कार्यों पर व्यय के लिए ग्राम सभा की स्वीकृति प्रदान करना प्राप्त करना अनिवार्य हो गया है। और आप जानते हैं कि अगर गांधी जी कुछ समय के लिए जिंदा रहते तो उन्नीस सौ पचास में ही आपकी ग्राम पंचायतों को संविधान में प्रावधान मिल जाता और संविधान में जोड़ दिया जाता। जो उन्नीस सौ तिरानवे में आपकी पंचायतों को संविधान में जगह मिली वो आपकी उन्नीस सौ पचास में ही मिल जाती, क्योंकि आप जानते हैं कि उन्नीस सौ अड़तालीस में गांधी जी की हत्या कर दी जाती है नाथूराम गोडसे द्वारा, तो उसे उस समय ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई है।
अन्ना हजारे के अगर हम लोग अन्य सामाजिक कार्यों की बात करें तो अन्ना के सामाजिक कार्यों में सक्रियतावाद को निम्न निम्नवत वर्णित किया जा सकता है। महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार विरोधी विरोध प्रदर्शन। उन्नीस सौ इक्यानवे में हजारे ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध जन आंदोलन की शुरुआत की। उन्होंने इसी वर्ष चालीस वन अधिकारियों और लकड़ी के व्यापारियों के बीच मिलीभगत के खिलाफ विरोध किया, जिसके परिणाम स्वरूप इन अधिकारियों का स्थानांतरण और निलंबन हुआ, यानी कि इनका ट्रांसफर हुआ, इन्हें बर्खास्त कर दिया गया। चार नवंबर उन्नीस सौ संतानवे को घोलप ने भ्रष्टाचार के आरोपों के लिए अन्ना के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया। उन्हें अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे में गिरफ्तार कर लिया गया। बचाव के लिए साक्ष्य न होने की स्थिति में मुंबई के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट द्वारा तीन महीने की सजा दी गई, जिसके फलस्वरूप उन्हें यरवदा जेल में कैद कर कैद रहना पड़ा। बाद में सार्वजनिक विरोध के कारण सरकार की को रिहाई का आदेश देना पड़ा। अन्ना साहब की बात कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद घोलप ने उन्नीस सौ निन्यानवे में मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया था। मई उन्नीस सौ निन्यानवे में हजारे ने बिजली घर की खरीद में भ्रष्टाचार का विरोध किया। दो हज़ार तीन में कांग्रेस एन सी पी सरकार के चार रांकवा के मंत्रियों के खिलाफ अन्ना ने आरोप लगाए कि उन उसके बाद तत्कालीन मुख्यमंत्री जो सुशील कुमार शिंदे ने एक उप आयोग का गठन किया, जिसमें न्यायमूर्ति पी बी सावंत की अध्यक्षता में उनके आरोपों की जांच हुई, जिसकी रिपोर्ट में आपके नवाब मलिक, सुरदेदा जैन, पदम सिंह पाटिल को दोषी पाया गया। इसके बाद जैन और मलिक ने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया। इस तरह अन्ना भ्रष्टाचार के विरोध में हमेशा लड़ते रहे। याद रखिए, आपके अन्ना साहब अभी नेता हैं, अब मतलब सामाजिक कार्यकर्ता हैं, नेता नहीं कह सकते हैं। लेकिन अब ईमानदार नेता आपको देखने को मुश्किल से एक आध मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। हमेशा से बताता आया हूँ कि हम लोगों ने वैसे बात भी की हुई है आपके लाल बहादुर शास्त्री साहब के बारे में। आपने सुना होगा कि लाल बहादुर शास्त्री साहब के पास एक कार खरीदने के लिए पैसे नहीं थे। प्रधानमंत्री रहते हुए बात कर रहा हूँ। उन्होंने एक कार खरीदी, वो लोन पर ली थी, जिसे वो अपनी ज़िंदगी में जीते जी कभी नहीं चुका पाए उस लोन को। मरने के बाद इंदिरा गांधी आई, प्रधानमंत्री बनी, उस समय उस कर्ज को माफ़ किया गया था। तो आप समझ सकते हैं कि एक प्रधानमंत्री रहते हुए एक कार ना खरीद पाना बहुत बड़ी बात हो जाती है। इस समय आप देखिए कि एक सरपंच साहब हो बन जाते हैं तो वो एक फॉर्चूनर ले लेते हैं।
और एक दो पीढ़ी के लिए इकट्ठा करके रख लेते हैं। विधायक और मंत्री और सांसदों की छोड़िए, एक सरपंच की बात कर रहा हूँ। तो पहले ईमानदार नेता हुआ करते थे तो आपके ऊपर खर्च हुआ करता था जो भी पैसा था। आज आप पर खर्च करने की बजाय अपनी जेब भरने पर जोर दिया जा रहा है, समझ रहे हैं। और हम लोग तमाशा देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं? तमाशा देख रहे हैं। अब आप सोचिए कि सूचना का अधिकार आंदोलन, आपको सूचना का अधिकार मिल चुका है कि आपके गांव में अगर कोई काम चल रहा है, आपके सरपंच साहब कुछ काम करवा रहे हैं, तो उसके बारे में आप पूछिए सरपंच साहब से कि क्यों नहीं मिला है, क्यों ये इस योजनाओं का फायदा नहीं दिया जा रहा है, ये आपका हक है। लेकिन हम लोग तमाशा देखते हैं केवल, हमें क्या लेना देना। ये सूचना का अधिकार जो है ये अन्ना साहब की ही then है। सन दो हज़ार के दशक में अन्ना ने महाराष्ट्र राज्य में एक आंदोलन का नेतृत्व किया, जिस वजह से राज्य सरकार ने एक संशोधित अधिनियम सूचना का लागू किया। दो हज़ार पाँच में भारत के राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद केंद्र सरकार द्वारा अधिनियमित सूचना के अधिकार अधिकार अधिनियम को दस्तावेज के रूप में मान लिया गया। इस अधिनियम में संशोधन के खिलाफ अन्ना की ने अनशन भी किया, जिसको सरकार को मानना पड़ा। सोचिए आप लोग कि उन्होंने भूख हड़ताल की, उन्होंने इतना विरोध झेला, इसके बाद भी आप लोग सूचना के अधिकार का उपयोग नहीं कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि अगर आप लोग सूचना के अधिकार का प्रयोग करने लगे तो आप ईंट से ईंट बजा सकते हैं सरकार की। आपके यहाँ के सरपंच को खाने की सोचिए, भ्रष्टाचार करने की सोचिए, लेने के देने पड़ जाएंगे। लेकिन हम लोग नहीं करेंगे ना, हम डर जाते हैं उनसे, वो बाहुबली है। तो यही सोचिए आपकी अंग्रेजों अंग्रेजों के समय अगर देश से डरते रहते हमारे स्वतंत्रता सेनानी, तो आज हम आज भी हम लोग गुलाम ही होते। अन्ना साहब भी डर जाते अगर नेताओं से, बड़े बड़े नेताओं से, तो आज हमारे देश की और कुछ हालत होती। ना तो सूचना का अधिकार मिलता हमें, ना ही लोकपाल मिलता हमें। फिर बात करेंगे लोकपाल बिल की करें अगर हम लोग, तो सन दो हज़ार ग्यारह में हजारे ने भारतीय संसद में पारित भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल विधेयक के लिए सत्याग्रह आंदोलन में भाग लिया। जन लोकपाल विधेयक को सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश एन संतोष हेगड़े और कर्नाटक के लोकायुक्त प्रशांत भूषण और एक सामाजिक कार्यकर्ता अरविंद केजरीवाल द्वारा तैयार किया गया था। पाँच अप्रैल दो हज़ार ग्यारह को अन्ना ने सरकार से इस बिल को जारी करने की मांग के साथ दिल्ली के जंतर मंतर पर अनिश्चित भूख हड़ताल को शुरू कर दिया। तत्कालीन प्रधानमंत्री, उस समय के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे, उनकी मांग को खारिज कर दिया था इन्होंने। किसने? मनमोहन सिंह ने। याद रखिए अरविंद केजरीवाल वही हैं जो दिल्ली के सी एम हैं, और आप अरविंद केजरीवाल को कितना भी गलत ठहराइए, लेकिन मुझे बढ़िया लगा।
क्योंकि देखिए किसी गरीब की क्या ज़रूरत है, गरीब हो या फिर अमीर हो, किसी की क्या ज़रूरत है, शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार। और इन तीनों मामले में आप दिल्ली को देखेंगे बेहतर स्कोर कर रहा है। अभी रिजल्ट आया हुआ है तो आप देखिए कि सरकारी स्कूलों का रिजल्ट प्राइवेट स्कूलों से बेहतर रहा है। अंठा संतानवे से अंठानवे परसेंट तक स्कोर किया हुआ है बच्चों ने। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी अच्छी व्यवस्था है। और अपने यहाँ की सरकारी स्कूलों की हालत देख लीजिए, जहाँ बच्चों को पढ़ाने की बजाय आप लोग घर में बैठाना पसंद करते हैं। इस आंदोलन को आंदोलन को कई लोगों ने समर्थन भी दिया था, जिसमें आपके मेघा पाटकर पाटेकर, अरविंद केजरीवाल, किरण बेदी, जयप्रकाश नारायण, कपिल देव, श्री श्री रविशंकर, स्वामी रामदेव सहित मीडिया का, का भी समर्थन मिल गया है इसमें। यह आंदोलन बेंगलोर, मुंबई, चेन्नई, अहमदाबाद, गुवाहाटी, शिलांग के साथ ही अन्य शहरों में भी फैल गया, जिसके फलस्वरूप आठ अप्रैल सन दो हज़ार ग्यारह को सरकार ने आंदोलन की मांग स्वीकार कर ली और नौ अप्रैल को उन्होंने एक अधिसूचना जारी की, जिसमें कहा गया कि संयुक्त मसौदा समिति में भारत सरकार के पांच नामांकित मंत्री प्रणब मुखर्जी केंद्रीय वित्त मंत्री थे, पी चिदम्बरम केंद्रीय गृह मंत्री थे उस समय के, एम वीरप्पा मोइली एक केंद्रीय कानून मंत्री और न्यायमूर्ति थे, न्यायमूर्ति कपिल सिब्बल भी इसमें एक केंद्रीय मानव संसाधन और विकास मंत्री थे, सलमान खुर्शीद ये आपके केंद्रीय जल संसाधन मंत्री और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री थे। ये सभी उम्मीदवार होंगे और पांच सिविल सोसाइटी अर्थात गैर राजनीतिक नाम, जिनमें आपके अन्ना हजारे, एन संतोष हेगड़े, वरिष्ठ वकील शांति भूषण और अरविंद केजरीवाल साहब शामिल थे, जो अभी आपके दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, वर्तमान की बात कर रहा हूँ, ठीक है, दो हज़ार बीस में। आगे जो भी होता है आप लोग जुड़े रहिए। उसके बाद नौ अप्रैल के को अन्ना ने अंठानवे नाइन्टी एट घंटे की भूख हड़ताल को समाप्त कर दिया। उसके बाद बिल पास करने के लिए पंद्रह अगस्त दो हज़ार ग्यारह की समय सीमा तय की गई। अन्ना ने कहा कि अगर बिल पास नहीं होता है तो वो जन राष्ट्रव्यापी आंदोलन की मांग करेंगे। उन्होंने अपने आंदोलन को स्वतंत्रता के लिए दूसरा संघर्ष कहा और लड़ाई जारी रखने की बात कही, फिर से आंदोलन करने की धमकी भी दी। अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार ग्यारह को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लोकपाल विधेयक का मसौदा अनुमोदित किया, जिसमें प्रधानमंत्री, न्यायपालिका और निचले नौकरशाही को लोकपाल के दायरे से बाहर रखा गया, जिसका विरोध करते हुए अन्ना ने सोलह अगस्त दो हज़ार ग्यारह को जंतर मंतर पर एक अनिश्चित उपवास शुरू करने के लिए अपने फैसले की फैसले की घोषणा करते हुए कहा कि हम सरकार पर कोई हमें सरकार पर कोई भरोसा नहीं है। अगर यह सरकार भ्रष्टाचार से सचमुच लड़ने के लिए गंभीर है तो यह लोकपाल के तहत प्रधानमंत्री, सरकारी कर्मचारी, सी बी आई को क्यों नहीं ला रही है। अन्ना को अनशन से रोकने के लिए पहले ही दिल्ली पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद पूरे देश में उनके समर्थकों द्वारा विरोध प्रदर्शन की खबर आई, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने उन्हें बिना किसी शर्त के छोड़ना पड़ा। और फरवरी दो हज़ार पंद्रह में अन्ना ने भूमि अधिग्रहण पुनर्वास अधिनियम दो हज़ार तेरह पर अध्यादेश के खिलाफ दिल्ली में जंतर मंतर पर दो दिनों का विरोध भी प्रदर्शन किया था। तो आज जो लोग आप लोग लोकपाल देखते हैं ना, इन्हीं की अन्ना साहब की देन है। याद रखिए इसमें आप प्रधानमंत्री तक आपका शामिल है, यानी कि सभी पर कार्रवाई हो सकती है, चाहे आपका कोई भी अधिकारी हो, निचले स्तर का हो या फिर ऊपर, कोई इससे छूटा नहीं हुआ है। तो ऐसे लोगों के बारे में आप लोग पढ़ा करिएगा, ऐसे लोगों के बारे में आप अपने बच्चों को भी बताया करिएगा। वरना सोचिए कि हम लोग धरती पर आ तो गए हैं, अधिकतर लोगों को पता ही नहीं कि किस लिए भगवान ने हमें जीवन दिया हुआ है इंसान का। आप सोचिए धरती पर सबसे ज़्यादा समझदार आप ही लोग हैं, यानी कि आप सोचें जानवर में समझ है, उतनी समझ नहीं है, लेकिन हकीकत ये बन चुकी है कि जानवरों से भी बदतर स्थिति में हम लोग इस समय पहुंच चुके हैं अकल के मामले में। पढ़े लिखे होने के बावजूद भी हम अंधभक्ति छाई हुई है। हम लोग इस तरह से वोट देते हैं कि कोई भी उन्होंने हिंदू मुस्लिम को लड़ाया, आपने तुरंत वोट दे दिया। देखिए कभी हिंदू मुस्लिम या फिर कोई भी भेदभाव होता है उस पर आप वोट देते हैं मंदिर मस्जिद पर, तो आपका देश कभी तरक्की नहीं कर सकता है। राम मंदिर या फिर कोई मस्जिद या फिर कोई भी हिंदू मुस्लिम मुद्दा घर में ठीक है, आप भगवान राम को मानिए, आप मस्जिद को मानिए, सेवा करिए, पूजा करिए, लेकिन देश के लिए कभी तरक्कीवान तरक्की के लिए रास्ता कभी नहीं हो सकता है। देश को अगर तरक्की करना है तो हमेशा सबको एक होकर चलना होगा। और शिक्षा को फ्री हो जाना चाहिए, स्वास्थ्य को फ्री हो जाना चाहिए। आप सोचिए कि शिक्षा के अभाव में किस तरह से गरीब गरीब होता जा रहा है, पिछड़ता जा रहा है। स्वास्थ्य की व्यवस्था देखिए, जिसके पास पैसा है, नेताओं के पास पैसा है तो वो विदेश जाते हैं अपना इलाज करवाने के लिए, और हम आप लोग गरीब हैं तो जाके किसी सरकारी हॉस्पिटल में मर जाते हैं, क्योंकि जिंदा तो मुझे नहीं लगता है कि लौट पाते हैं। हमारे यहाँ की सरकारी हॉस्पिटल हैं, उनकी स्थिति इतनी बेहतर नहीं है कि जिंदा लौट पाना संभव हो। तो इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि इस लेक्चर को सभी लोगों तक, चाहे फिर व्हाट्सअप हो, फेसबुक हो, जिस प्लेटफॉर्म पर आप उपलब्ध हैं वहाँ शेयर करिए ज़रूर, ठीक है। मैंने कभी नहीं बोला है कि शेयर करिए अपने लेक्चरों को, क्योंकि मैंने आप लोगों से ना तो कभी सब्सक्राइब करने के लिए बोला ना कुछ भी। आपकी मर्जी, अगर अच्छा लगता है आपको तो करिए, वरना मत करिए।
कोई ज़बरदस्ती थोड़ी है। लेकिन आज बोलूँगा कि इस लेक्चर को जितने अधिक लोगों तक आप पहुंचा सकें, जितने वोटरों तक पहुंचा सकें, यानी कि वोट देने वाले लोगों के पास, जिसने नई पीढ़ी है, मतलब बच्चे हैं नए नए, उनके पास पहुंचा सकें तो मेरे लिए खुशी होगी और शायद हो सकता है कि देश के लिए कुछ उपलब्धि हो सकती है। अन्ना हजारे साहब ने चुनाव सुधार आंदोलन के बारे में भी बात की है। अन्ना हजारे ने भारतीय चुनाव के दौरान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में नोटा के विकल्प की मांग की, जिसका समर्थन भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त शहाबुद्दीन याकूब कुरैशी ने चुनाव में चुनाव में सुधार के लिए किया है। आप सोचिए कि नोटा आपके यहाँ से तीन उम्मीदवार खड़े हुए हैं, आपको तीनों की शक्ल पसंद नहीं है, यानी कि आपको तीनों के कामों से कोई मतलब पसंद नहीं है, वो एक नंबर के भ्रष्ट हैं, तो आपके पास एक और दूसरा तो ऑप्शन होना चाहिए, तो नोटा होता है आपका। वैसे नोटा का कोई ज़्यादा महत्व नहीं है इसमें, लेकिन मेरा मानना है कि इस तरह से होना चाहिए था नोटा का कि अगर सबसे ज़्यादा जिस पंचायत में या या फिर आप देखिए देखिए विधायक की सीट के लिए या फिर लोकसभा सीट के लिए, अगर नोटा पर उस सीट पर सबसे ज़्यादा मतदान हो जाता तो उसके बाद जो खड़े हैं उस समय कैंडिडेट हैं आपके, फिर लोकसभा के हों चाहे विधायक हों चाहे सरपंच के हों, तो उन्हें दोबारा चुनाव में उतरने की इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए थी। तो इसलिए हमारा सुधार भी होता है देश में नेताओं में, लेकिन इस तरह का देखा नहीं जाता है। लेकिन अभी भी जाइए आप लोग वोट दे के आइए, और अगर कोई आपको पसंद नहीं है तो नोटा पे दीजिए। इस तरह से अन्ना ने समाज में व्याप्त भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए कई तरह के सामाजिक आंदोलन किए, जिसमें उन्हें कुछ सफलताएं भी प्राप्त हुई हैं, अधिकतर सफलताएं ही मिली हैं। अन्ना हजारे की पुस्तक की बात करें, उन पर बनी फिल्म की बात करें तो अन्ना हजारे ने कई किताबें भी लिखी हैं, जिनके नाम है मेरा गांव मेरा पवित्र देश, रालेगांव सिद्धि, एक वैध परिवर्तन, वाट की संघर्षी। यह पुस्तक मराठी भाषा में लिखी गई है। इसके अलावा आदर्श गांव योजना, एक पीपुल पीपुल्स कार्यक्रम में सरकारी भागीदारी, महाराष्ट्र सरकार की आदर्श ग्राम परियोजना आदि अन्ना हजारे के जीवन संघर्ष पर आधारित फिल्में भी बनी हैं, जिसका नाम है मैं अन्ना बनना चाहता हूँ। इस फिल्म में अरुण नलावड़े ने अन्ना हजारे की भूमिका निभाई है। यह फिल्म मराठी भाषा में अन्ना हजारे के काम पर आधारित बनी है। दो हज़ार सोलह में अन्ना के जीवन पर आधारित फिल्म हिंदी भाषा में भी बनी हुई है। लेखक और निर्देशक ए शशांक उदा उदापुरकर द्वारा बनाई गई है, जो अन्ना हजारे की उपलब्धियों को दर्शाती है। इसे आप लोग देखिए जरूर, ठीक है।
अन्ना हजारे के अगर अवार्ड की बात करें, यानी कि इन्हें जो सम्मान मिले हैं, तो अन्ना हजारे ने कई राष्ट्रीय पुरस्कार और सम्मान और अंतर्राष्ट्रीय मान्यता भी प्राप्त की, जिनका वर्णन निम्न था है। उन्नीस सौ छियासी में इन्हें इस वर्ष अन्ना को भारत सरकार द्वारा इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्षमित्र अवार्ड से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ छियासी की ये बात है। उन्नीस सौ नवासी में महाराष्ट्र सरकार द्वारा कृषि भूषण अवार्ड दिया गया था अन्ना साहब को। उन्नीस सौ नब्बे में भारत सरकार के द्वारा पद्म श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था अन्ना साहब को। उन्नीस सौ छियानवे में शिरोमणि अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। उन्नीस सौ संतानवे में महावीर अवार्ड भी मिला है इन्हें। उन्नीस सौ अंठानवे में केयर राहत एजेंसी द्वारा केयर अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड दिया गया। उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत सरकार के द्वारा सामाजिक योगदानकर्ता अवार्ड भी दिया गया। सन दो हज़ार तीन में अंतर्राष्ट्रीय पारदर्शिता अवार्ड मिला है। सन दो हज़ार पाँच में गांधी ग्राम ग्रामीण यूनिवर्सिटी द्वारा डॉक्टरेट की उपाधि भी दी गई है। सन दो हज़ार आठ में वर्ल्ड बैंक द्वारा जीत गिल मेमोरियल अवार्ड भी दिया गया है। दो हज़ार ग्यारह में इन्हें N D N D T V द्वारा अरविंद केजरीवाल के साथ एन डी टी वी साल का भारतीय अवार्ड भी दिया गया है। एन डी टी वी अच्छी अच्छा मतलब देश का चैनल है, आप लोग इसे भी देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप देखेंगे कि बढ़िया पत्रकार करते हैं रवि हैं इसमें। बस आप किसी भी देखिए, इसे मत सोचा करिए कि ये उसमें है, ये इस पार्टी के हैं उस पार्टी के हैं। आप देखिए कि ये उसे मतलब उन मुद्दों को बताता है कि कहीं अस्पतालों में हालत क्या है, इस तरह के मुद्दे उठाता है, नौकरी क्यों नहीं आ रही है, रेलवे का क्या हो रहा है। तो आपको देख आपकी मतलब जनरल नॉलेज भी बढ़ती है और एक तरह से आप जागरूक भी होते हैं। अन्ना साहब को दो हज़ार तेरह में ब्रिटिश कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा कानून संकाय द्वारा Allard Prize for International Integrity award भी मिला है। तो ये अन्ना को मिले अभी तक की सम्मान है, ठीक है। अन्ना हजारे के विवाद की अगर बात करें, इनको कई विवाद भी चले इन्हें इनको लेकर। अन्ना को भी कई विवादों का सामना भी करना पड़ा है, जिनमें से कुछ वर्णन निम्नलिखित हैं। सबसे पहले है आपका राष्ट्रीय स्वयं संघ के साथ उनका नाम जोड़ना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने अन्ना पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक के एजेंट होने का आरोप लगाते हुए कहा था कि सन दो हज़ार ग्यारह में भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन अभियान भारत में उन्होंने चलाए उस पूरे अभियान की योजना आर एस एस द्वारा की गई थी, जिसमें योजना के योजना के बाबा रामदेव थे, योजना उसमें शामिल बाबा रामदेव भी थे और बी में अन्ना हजारे थे। इस तरह के आंदोलन को करने का उनका मूल उद्देश्य राष्ट्रीय सुरक्षा को परेशान करना था।
इसके अलावा सिंह ने दिग्विजय सिंह ने अन्ना पर आर एस एस नेता नानाजी देशमुख के साथ लिंक होने का आरोप भी लगाया था। साथ ही भारत के ओपन मैग, मैगनीज ने भी अन्ना के लिए अपने संपादकीय में राजनीतिक दलों के लिए लिए एक प्रॉक्सी के रूप में कार्य करने का आरोप लगाया था। हालांकि इस तरह के किसी भी संगठन या नेता से लिंक होने के आरोप को अन्ना ने इनकार किया। और याद रखिए, ये नेता वही हैं दिग्विजय सिंह जो हमेशा चर्चा में बने रहते हैं अपने भाषणों के कारण। ये इस तरह से हैं कि कई बार आप देखते हैं कि ये आतंकवादियों का सपोर्ट करने लगते हैं। अगर इनकाउंटर में आतंकवादी मारे जाते हैं तो उनका भी सपोर्ट करने लगते हैं। तो इनकी लीला अपरंपार है, तो इनके बारे में ज़्यादा मत सोचा करिएगा। नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार पर भी विचार उन्होंने दिया। अप्रैल दो हज़ार ग्यारह के एक संवाददाता सम्मेलन में अन्ना ने गुजरात मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तारीफ करते हुए कहा था कि ग्रामीण विकास पर अन्य राज्य के मुख्यमंत्रियों को भी इनसे शिक्षा लेनी चाहिए, उनका अनुकरण करना चाहिए। लेकिन मई में अपने गुजरात दौरे के दौरान अन्ना ने अपने विचार बदल दिए और बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार के लिए मोदी की आलोचना भी की। उन्होंने मोदी से लोकायुक्त की नियुक्ति करने का आग्रह भी किया। साथ ही उन्होंने यह भी कहा था कि मीडिया ने वाइब्रेंट अर्थात व्यवसायिक गुजरात की गलत छवि पेश की है। इसके बाद उन्होंने यह घोषणा की मोदी प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीद उपयुक्त उम्मीदवार नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत मतलब सामाजिक कार्यकर्ता हैं तो बहुत कुछ किया इन्होंने देश के लिए। और आप समझिए, अगर इनकी राय पर अगर देश चलता तो चीन को भी आप लोग टक्कर दे सकते थे। अभी आप अगर सोचते हैं कि चीन को टक्कर दे रहे हैं तो ये आपकी गलत फहमी है। आप खुद देखिए कि आपके यहाँ अगर पांच फोन बिक रहे हैं तो उसमें से चार चाइना के हैं। आपके यहाँ आप सोचिए कि आपके यहाँ दवाई बनाई जा रही तो उसका सत्तर से अस्सी परसेंट माल, कच्चा माल चाइना से आयात किया जा रहा है। तो आप सोचते हैं कि बाइकआउट चाइना कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो सबसे ज़्यादा नुकसान आपको ही झेलना पड़ेगा, इतना समझ लीजिए। और न्यूज़ चैनलों के बारे में ज़्यादा मत सोचा करिएगा, उन्हें मत ज़्यादा देखा करिएगा, क्योंकि वो जिस तरह से आपको मतलब भ्रमित करते हैं, आपको गलत रास्ते दिखाते हैं, उसी का परिणाम है कि आप लोग अंधभक्त होते जाते हैं। और याद रखिए, हम सत्तर साल जिए, दो सौ साल जी लेंगे, अगर देश में कुछ योगदान नहीं किया तो इतिहास में हमारा कोई नाम नहीं रहेगा। समझ रहे हैं आप लोग? तो आपको मतलब किसी के रास्ते पर चलना है, गांधी जी के पर चलिए, भगत सिंह के रास्ते पर चलिए, विवेकानंद साहब के रास्ते पर चलिए, ऐसे नेताओं के रास्ते पर चलिए जो हमारे लिए देश में कुछ किया है। उन नेताओं को मत भगवान मानिए अपने, जो मतलब खाने के लिए पैदा हुए हैं और देश को जितना बचा हुआ है उसे भी खा के डकार जाएंगे।
भ्रष्टाचार के आरोप की बात करें तो सितंबर दो हज़ार तीन में न्यायमूर्ति पी बी सावंत के तहत महाराष्ट्र राज्य सरकार ने एक जांच आयोग की स्थापना की, जिसमें कई मंत्रियों सहित अन्ना हजारे की अध्यक्षता वाली हिंदू स्वराज ट्रस्ट पर भी ट्रस्ट पर भी भ्रष्टाचार के आरोप लगे। आयोग ने बाईस फरवरी दो हज़ार पाँच को अपनी जांच रिपोर्ट सौंपी, जिसमें ट्रस्ट पर भ्रष्ट रूप से अन्ना के जन्मदिन समारोह के लिए पैसे लेने के आरोप लगे थे। दलित विरोधी और लोकतंत्र विरोधी होने का आरोप की बात करें तो रामचंद्र गुहा द्वारा कोलकाता के टेलीग्राम में लिखे एक लेखक लेख में कहा गया है कि पर्यावरण पत्रकार मुकुल शर्मा ने दावा किया कि अन्ना ने शाकाहारी आहार अपनाने के लिए रालेगण सिद्धि के दलित परिवारों को मजबूर किया। साथ ही यह भी पाया गया कि पिछले दो दशक से गांव में कोई पंचायत चुनाव नहीं हुआ है और हजारे के निर्देश निर्देशों पर राज्य और राज, राष्ट्रीय चुनाव के दौरान भी कोई चुनाव प्रचार नहीं किया गया था। तो इस तरह के चलते रहते हैं। जब अच्छाई आपकी बढ़ने लगती है और आपकी अच्छाई छपने लगती है तो आपके विरोध भी करने वाले पैदा हो जाते हैं, आपकी छवि को धूमिल करने वाले भी पैदा हो जाते हैं। ठीक है, मुस्लिम विरोधी होने का आरोप भी इन्हें इन पर लगा है। बाईस अगस्त दो हज़ार ग्यारह को लेखक अभिनेता अरुंधति रॉय ने अन्ना हजारे को गैर सेकुलर होने का आरोप एक समाचार पत्र में लगाया था। हजारे पर जामा मस्जिद के मुसलमान बुखारी द्वारा भी मुसलमानों के खिलाफ काम करने का आरोप भी लगाया गया था। एक आपने देखा है कोई एक्टर नहीं थी, उन्होंने आर्मी पर आर्मी के जवानों पर किस तरह से कटाक्ष किया था। कपूर है कोई, ठीक है, नाम लेना वाजिब भी नहीं समझता हूँ, लेकिन फिर भी हम लोग चुप बैठे रहे, यानी कि इससे बड़ी शर्म वाली कोई बात हो भी नहीं सकती है। समझ रहे हैं, जो हमारे देश की सुरक्षा में लगे हुए हैं, चौबीस घंटा अपनी जान दे रहे हैं, उन्हीं पर हमारे लिए के जो दो कौड़ी के एक्टर होते हैं वही कमेंट करने लगते हैं, जिन्हें हम लोगों ने हीरो अपना मान रखा है। सबसे पहले तो आप लोग मतलब अगर किसी एक्टर को अपना हीरो मानते हैं तो इस शर्म की आपके लिए सबसे बुरी बात है। आपको शर्म आनी चाहिए कि जो हमारे लिए कुछ नहीं है, जिन्हों हमने हम जिन्हें हम लोगों ने एक्टर बनाया हुआ है, अभिनेता बनाया हुआ है, नेता बनाया हुआ है, उनकी पूजा की जा रही है। पूजा करनी है तो उनकी करिए जो रात दिन आपकी सेवा में लगे हुए हैं। हजारे की हत्या की साजिश भी हुई है। अन्ना हजारे साहब की हत्या की भी साजिश की गई। अन्ना ने महाराष्ट्र के सह, सहकारी कारखाना में भ्रष्टाचार का पर्दाफाश किया था, जिसमें संसद सदस्य डॉक्टर पदम सिंह बाजीराव पाटिल के साथ ही कई बड़े नेता भी शामिल थे। इसके बाद इनके द्वारा अन्ना को मारने के लिए सुपारी दी गई थी। हालांकि बाद में कातिल पकड़ा गया था, उसने ही नेताओं के नाम का खुलासा किया था। इसके बाद अन्ना ने पाटिल के खिलाफ अलग से प्राथमिक दर्ज भी कराई थी। इस पर अभी फैसला अभी भी कोर्ट में लंबित है। इसके बाद में अन्ना को जेड प्लस सुरक्षा प्रदान की गई थी। इस तरह अन्ना भी आरोप प्रत्यारोप का प्रत्यारोपण का दौर चलता रहा है और हमेशा विवादों के घेरे में आते रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर लगे आरोप आरोपों को उन्होंने इनकार करते हुए इसे हमेशा निराधार बताया। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि इनके इंटरव्यू देखिए, इनके ऊपर जो मूवी बन रही है उसे भी देखिए आप लोग। असल में ज़िंदगी क्या होती है, शादी कर लेना या फिर घर परिवार बसा लेना, दो चार बच्चे पैदा कर लेना और नेता बन जाना, गली का नेता बन जाना या देश का नेता बन जाना कोई बड़ी बात नहीं है। आने वाली हमारी पीढ़ी हमारे ऊपर थूकेगी, आप देख लेना। आज अब गांधी जी को पाकिस्तान के बंटवारे के लिए गाली देते हो ना, इससे बुरी स्थिति होगी हमारी पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी। देखना कि एक समय था कि हमारा देश बर्बाद होने की कगार पर खड़ा हुआ था, बर्बाद हो रहा था। दूसरी तरफ हम लोग आंखें बंद करके तमाशा देख रहे थे। अन्ना हजारे के अगर चर्चित अनमोल वचनों की बात करें, इनके द्वारा जो वक्तव्य दिए गए हैं, सरकार का पैसा जनता का पैसा है, इस पैसे का इस्तेमाल जनता के लिए होना चाहिए। सरकार लोगों के लिए प्रभावी नीतियां बनाए, उन्हें लाभ पहुंचाने की कोशिश करे। सरकार का पैसा जनता का पैसा है, इस शब्द को याद रखिए। जो भी सरकार, आपका कोई भी नेता है, बड़ा है, फिर चाहे किसी भी पार्टी का हो, इसके बाप का पैसा नहीं है। आप सोच रहे हो कि उसने एक फॉर्चूनर खरीद ली, उसने कोई मजदूरी नहीं की है, आपके ही पैसे को हड़प कर उसने अपना घर परिवार बनाया हुआ है। उसने कभी खेत में जाकर काम नहीं किया हुआ है कि फॉर्चूनर खरीद ली या फिर उसने वी I P मकान बनवा लिया तो जाकर उसने तसला डाले या फिर जाके किसी खेत में काम किया। उसने आपके ही पैसों को हड़प कर अपने परिवार की अपनी भलाई में लगा लिया है और वो पैसे वैसे आपके ऊपर खर्च होने चाहिए थे, आपके बच्चों की शिक्षा पर खर्च होना चाहिए था। लाखों लोगों ने देश की आज़ादी के लिए अपने जीवन का बलिदान दिया, लेकिन कुछ लोगों ने इस बलिदान की गरिमा का मान नहीं रखा और कुछ स्वार्थी लोगों की वजह से हमें स्वतंत्र सही स्वतंत्रता नहीं मिल पाई है। क्या आप अभी भी आप समझते हैं अपने आप को स्वतंत्र समझते हैं? बिल्कुल नहीं। आप तो कहते हैं कि हम लोकतंत्र में जी रहे हैं, लोकतंत्र का मतलब ही आपको पता नहीं है। गली चलते नेता कुकुरमुत्ता की तरह नेते नेता पैदा हो रहे हैं। असल में उन्हें मालूम ही नहीं कि नेता का मतलब क्या होता है। नेता का मतलब होता है कि खुद के पास कुछ भी हो, अगर कहीं जनता के लिए जान देने की बात आ जाए तो एक परसेंट सोचे बिना अपनी जान देना, देश के लिए अपनी जान देना, ये होता है नेता का काम। लेकिन आपको अब नहीं दिख रहा होगा इस तरह के नेता कभी मिले। अब स्वार्थी ही नेता अधिकतर आपको दिखते हैं। सरकार के पास लोकपाल को स्थापित करने का की एक प्रभावी इच्छा नहीं है। लोकपाल बिल की जो मेरी मांग है वो कभी भी नहीं बदलेगी, भले ही आप मेरा सिर काट सकते हैं, लेकिन मुझे झुकने के लिए किसी भी तरह से बात नहीं कर सकते हैं। जो लोग सिर्फ स्वार्थी भाव से स्वयं के लिए जीते जीवित रहते हैं, सिर्फ खुद के बारे में सोचते हैं, वो लोग समाज के लिए मृत सम्मान है, यानी कि मरे समान है। आप सोचिए कि आपने एक परिवार बसाया, पांच सात बच्चे पैदा कर लिए, क्या उखाड़ लिया?
कितने दिन ये शरीर है आपका, चलिए आज आपकी जवानी है, कितने दिन रहेगी? दो सौ साल मान लेता हूं मैं कि दो सौ साल तक रहेगी, उसके बाद मरोगे कि उसके बाद भी बनो बने रहोगे? एक सौ एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस करोड़ आपकी जनसंख्या है आपके देश की। किसे किसे कौन याद रखता है? कुकुर मत्ते की तरह पैदा होते हैं और मर जाते हैं, कोई याद नहीं रखता है। याद उसी को रखा जाता है इतिहास में जिसका काम अच्छा होता है, और या तो जिसका काम गलत होता है उसे इतिहास याद याद रखता है, लेकिन उसे इतिहास एक गद्दार के रूप में याद रखता है। सिंधिया परिवार पर आप अभी भी देखते हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, अभी भी किताब इतिहास की आप उठाकर देखें तो उसमें लिखा हुआ है कि गद्दार। समझ रहे हैं कि इतना समय बीतने के बाद भी गद्दार लिखा हुआ है। और याद रखिए कि जब तक हमारी धरती रहेगी, जब तक भारत का नाम रहेगा, जब तक हमारा इतिहास रहेगा, उस गद्दार शब्द को कभी नहीं हटाया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि किस श्रेणी में आपको शामिल होना है। जो लूट पहले जो लूट पहले मौजूद थी, आज़ादी के बाद भी वही लूट है। उपद्रव और भ्रष्टाचार समाज में मौजूद है। मैं अपने देश के लोगों से भ्रष्टाचार के विरुद्ध इस क्रांति को जारी रखने की अपील करता हूँ, चाहे मैं वहाँ वहाँ रहूँ या ना रहूँ, फिर भी इस लड़ाई को आप जारी रखेंगे और अन्याय का विरोध करेंगे। तो ये कहानी थी आपके अन्ना साहब की, अन्ना हजारे साहब की। तो मैं लास्ट में फिर से कहता हूँ कि जितने अधिक से अधिक लोगों तक आप लोग पहुंचा सकें पहुंचाइए, ठीक है, इनके विचारों को। और आप भी इतना समझिए कि एक परिवार, मैं नहीं मानता हूं कि आप शादी करिए, बच्चे पैदा करिए, फिर चाहे बच्चों को कहीं भी ढकेल दीजिए, कौन याद रखेगा। मैंने उन लोगों की स्थिति ठीक देखी है जिनके परिवार नहीं है, जिनका बच्चे बीवी नहीं है, वो अगर बुढ़ापे में भी उनकी स्थिति आप लोगों से बेहतर रहती है। और जिनके बच्चे रहते हैं, जिनका परिवार रहता है और जिनके बीवी बच्चे रहते हैं, उन्हें मैंने रोड पर चलते हुए देखा है, अनाथ आश्रम में और वृद्धाश्रम में पड़े हुए देखा है, जिनकी बहू हैं, बेटी हैं, लड़के हैं। तो समझ रहे हैं कि बच्चे पैदा करना कोई बड़ी बात नहीं होती है। आपने देश के लिए क्या किया हुआ है, क्या कर रहे हो, और सबसे बड़ी बात है कि आपके जीने का उद्देश्य क्या है। मतलब आपको जन्म दे दिया है, अगर परिवार के साथ जुड़ना और परिवार को ही संभालना, अगर ये आपका कर्तव्य समझते हैं और यही आपकी ज़िंदगी का उद्देश्य है, तो आप सही सोच रहे हैं। लेकिन मैं मानता हूं कि अगर आपको जन्म मिला है इंसान का, तो कुछ तो देश के लिए करिए। चलिए सौ रुपये अपने लिए कमाइए, उसमें से दस रुपये तो देश के नाम करिए।
चलिए दस घंटे दस घंटे अपने लिए काम करिए और कम से कम एक घंटे तो देश के लिए दे सकते हैं। जापान को याद रखिए कि जापान का मैं बार बार उदाहरण देता रहता हूँ। जापान दो बार परमाणु हमला हुआ उस पर उन्नीस सौ पैंतालीस में और बुरी तरह से मिट चुका था। आज आप देखेंगे कि विकसित देशों की सूची में जा खड़ा हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ जो लोग हैं हम लोगों जैसे मतलब अंधभक्त नहीं है। वहाँ के जो भी लोग हैं पढ़े लिखे हैं। आप लोग केरल की स्थिति देख लीजिए, अपने ही राज्य में दिल्ली की स्थिति देख लीजिए, केरल में आप देखिए कि आपके यहाँ से बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था मिलेगी, सबसे पढ़े लिखे लोग केरल में मिलेगी। और महिलाओं की स्थिति देखिए कि केरल में सबसे बेहतर मिलेगी, क्योंकि हम लोगों जैसे अंधभक्त वहाँ पैदा नहीं हुए हैं। और सबसे बड़ी बात है कि हमारी अंधभक्ति हमारे बच्चों को भी ले डूबती है, उनके भविष्य को भी खतरे में डाल देती है। तो इनके इंटरव्यू भी देखिए और इनकी जो मूवी आई हुई है उसे भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है।